CBDC digital currency यानी कि ई रुपया गवर्नमेंट ने आपसे कुछ समय पहले अनाउंस किया था और खुशी की बात यह है कि आज की डेट में आप सभी के लिए जो करेंसी है अवेलेबल हो चुकी है। डिजिटल तरीके से आप नोट को इशू करा सकते हो, अपने मोबाइल फोन में उन्हें स्टोर करके रख सकते हो, किसी को भी पैसे आप भेज सकते हो। तो इस वीडियो में पूरा प्रोसेस दिखाऊंगा कैसे आपको digital currency का अकाउंट क्रिएट करना है, कैसे पैसे को लेन देन आप करोगे, पूरा प्रोसेस हम लोग लाइव देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो इसके लिए आपको प्ले स्टोर पे आना है और यहाँ पर आपको Digital Rupee आकर के सर्च करना है। तो जैसे आप देखोगे कि मैंने यहाँ पर सर्च किया है तो यहाँ पर Axis bank, bank of Baroda, IDFC bank, HDFC bank, ICICI bank, इस तरीके के जितने भी बैंक्स हैं सबके ही लगभग यहाँ पर नाम दिखाए गए हैं। और यहाँ पर इन सारी बैंक की जो Digital Rupee की एप्लीकेशन है अवेलेबल हो चुकी है। जिस भी बैंक में आपका जो है अकाउंट है उसकी एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड कर लेना है। अदर बैंक की भी एप्लीकेशन को यूज कर सकते हो अगर आपका अकाउंट इनमें नहीं है। अब जैसे कि हमारा जो अकाउंट है वो आईडीएफसी फर्स्ट बैंक में है, तो यहाँ पर इसकी जो डिजिटल रुपीज की एप्लीकेशन है कुछ इस तरीके की आपको शो होगी। इसे आपको अपने फोन में इंस्टॉल कर लेना है। एप्लीकेशन को आप फर्स्ट टाइम ओपन करोगे तो यहाँ पर कुछ परमिशन अलाउ करने के लिए बोली जाएंगे जिनको आपको अलाउ कर देना है। और टर्म एंड कंडीशंस का जो पेज आएगा जिसको कि आपको स्क्रॉल करके इस तरीके से आपको पूरा ही रीड कर लेना है और एक्सेप्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब आप देखोगे कि यहाँ पर डिजिटल तरीके से e-Rupee को आप अपने इस वॉलेट में इशू करा सकते हो, किसी से भी आप इस वॉलेट में पैसे को रिसीव कर पाओगे। जिसमें कि अकाउंट को बनाने के लिए हम नेक्स्ट करेंगे तो हमारे मोबाइल फोन में जो भी सिम कार्ड डले होंगे वो यहाँ पर शो हो जाएंगे, जिसमें कि हमें वो सिम कार्ड सेलेक्ट करना है जो हमारे बैंक खाते से लिंक है। तो जैसे कि सिम टू हमारे बैंक खाते से लिंक है, हम इसे सेलेक्ट करेंगे। देन यहाँ पर वेरीफाई सिम के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। आपको इंश्योर करना है कि आपका ये जो सिम कार्ड है वो इसी मोबाइल फ़ोन में डला होना चाहिए, तभी आपका जो वेरिफिकेशन है वो हो पाएगा। तो यहाँ पर आप देखोगे कि फ्यू सेकेंड के अंदर हमारा जो सिम वेरिफिकेशन है वो हो चुका है और हम यहाँ पर कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो अब हमें यहाँ पर इस एप्लीकेशन में सिक्योरिटी पिन को सेट करने के लिए बोला जाता है, जिसमें कि पिन या फिर पैटर्न या फिर फिंगरप्रिंट का जो भी फीचर आपके मोबाइल फ़ोन में अवेलेबल है उसको आपको यहाँ पर सेट करना है, जिससे कि बार-बार आपको यहाँ पर लॉगिन करते वक्त पिन या फिर ओटीपी को डालने की ज़रूरत नहीं होगी। तो चलिए हम यहाँ पर फिंगरप्रिंट इनेबल कर लेते हैं। देन हम अपना जो नेम है यहाँ पर फिल करेंगे और कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर ये जो अकाउंट है ये रिकवरेबल होगा। यहाँ पर बताया जाता है कि कभी भी आपका फ़ोन लॉस्ट हो जाता है तो आप दोबारा से एप्लीकेशन में आकर के रजिस्टर करोगे तो आपका जितना भी बैलेंस होगा वो उसमें रिफ्लेक्ट हो जाएगा। तो ये भी एक अच्छी चीज़ है। हम यहाँ पर कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। वॉलेट पिन सेट करने के लिए बोला जाता है, तो यहाँ पर सिक्योरिटी रीजन के लिए ज़रूरी है, हम कंटिन्यू करेंगे।
तो यहाँ पर आपको सिक्स डिजिट का एक पिन अपने मर्जी का सेट करना होगा। रिपीट यहाँ पर वही पिन आपको दोबारा से टाइप कर देना है। तो यहाँ पर आपका जो वॉलेट पिन है वो आप देखोगे कि सक्सेसफुली सेट हो चुका है। हम कंटिन्यू करेंगे तो अब आप देखोगे कि हमारे बैंक अकाउंट को भी लिंक करने का जो ऑप्शन है वो आ रहा है, जिसमें कि हम ये जो है बैंक अकाउंट भी साथ ही के साथ इसके साथ में लिंक कर लेंगे। तो यहाँ पर इसे सेलेक्ट रहने देंगे और कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो आप देखोगे कि आईडीएफसी बैंक में जो हमारा अकाउंट है उसकी जो डिटेल्स हैं यहाँ पर फेच हो चुकी हैं, क्योंकि सेम ही मोबाइल नंबर हमने यहाँ पर इंटर किया है, जिसमें कि ये जो अकाउंट शो हुआ है हम digital currency के साथ में इसे लिंक कर लेंगे। कभी भी अगर हमें पैसे को वापस अपने अकाउंट में लाना हो तो इसमें ला सकेंगे, इससे मनी को हम लोड कर पाएंगे। सेलेक्ट दिस बैंक अकाउंट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर अकाउंट को अगर आप ऐड कर रहे हो तो आपसे डेबिट कार्ड की जो डिटेल्स हैं वो सिक्योरिटी रीजन की वजह से पूछी जाएंगे। तो यहाँ पर अपना जो डेबिट कार्ड के लास्ट सिक्स डिजिट हैं वो आपको फिल करने हैं। यहाँ पर कार्ड की जो भी एक्सपायरी है उसे आप फिल कर दोगे। देन आप यहाँ पर नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करोगे। तो इतना करते ही आप देखोगे कि हमारा जो digital currency का अकाउंट है वो सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है। हम एप्लीकेशन के डैशबोर्ड पर रिडायरेक्ट हो चुके हैं। यहाँ पर हमारे अकाउंट में अभी जीरो बैलेंस है क्योंकि जस्ट मैंने अभी अकाउंट को क्रिएट किया है। अब यहाँ पर इस एप्लीकेशन में किसी भी अकाउंट से हम पैसे को रिसीव कर सकते हैं। अगर कोई हमें भेज रहा है तो इस अकाउंट में रिसीव कर पाओगे। इसी के साथ में अगर इनिशियल पैसे आपके पास में नहीं है, जैसे कि आप देखोगे कि हम लोड के ऑप्शन पे क्लिक किया तो यहाँ पर जिस तरीके के नोट हम मार्केट में देखते हैं उसी तरीके से दो रुपये का नोट, पाँच रुपये का नोट, दस रुपये, बीस रुपये, पचास रुपये, सौ रुपये और पाँच सौ, यहाँ पर दो हज़ार रुपये का नोट भी इशू किया जा रहा है। चिंता मत कीजिए, ये जो दो हज़ार रुपये का नोट है ये बंद नहीं हुआ है, ये डिजिटल नोट है। तो यहाँ पर जिस तरीके के भी नोट आप इशू कराना चाहो आप इशू करा सकते हो। अब नोट के अलावा भी आप देखोगे कि कॉइन का भी ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है, जिसमें कि एक रुपया का कॉइन, पचास पैसे का कॉइन भी आप यहाँ पर इशू करा सकते हो। तो जैसे कि आप देखोगे कि यहाँ पर कुछ इस तरीके के नोट इशू होने वाले हैं, सारे तरीके के मल्टीपल ही मैं लगभग सारे नोट मेरे पास आ रहे हैं। तो जैसे मैंने क्लिक किया है तो यहाँ पर आप किस अकाउंट से पैसे को लोड करना चाहते हो, जितनी भी यूपीआई एप्लीकेशन है वो यहाँ पर शो हो चुकी हैं। जैसे कि हम फ़ोन पे से ऐड करना चाहते हैं तो चलिए फ़ोन पे को हमने सेलेक्ट किया है, यूपीआई पिन अपना इंटर करेंगे और यहाँ पर आप देखोगे कि हमारा जो अमाउंट है हमारे अकाउंट से कट हो चुका है और ये जो अमाउंट है यहाँ पर digital currency के अंदर लोड हो चुका है। अब अगर हम यहाँ पर अमाउंट देखते हैं तो यहाँ पर आप देखोगे कि व्यू बैलेंस के ऑप्शन पे क्लिक किया है तो जितना भी अमाउंट हमने अभी लोड किया था वो अमाउंट यहाँ पर आ चुका है। लगभग सारे ही नोट इशू हो चुके हैं। इसी के साथ में कुछ कॉइन्स भी हमने इशू कराए थे, वो कॉइन्स भी यहाँ पर इशू हो चुके हैं। हमारा जो करंट बैलेंस है यहाँ पर आपको दिखाया गया है। अब यहाँ पर ये जितना भी मनी हमने लोड किया है, किसी को भी अगर हमें भेजने की जरूरत है पैसे तो सेंड Digital Rupee का जो ऑप्शन दिया गया है इस पर आप क्लिक करोगे और यहाँ पर आप किसी को भी कांटेक्ट पर पेमेंट करना चाहते हो, जैसे कि मोबाइल नंबर पर, तो उसके थ्रू आप कर सकते हो। यहाँ पर क्यूआर कोड का भी ऑप्शन दिया गया है जिस पे आप क्लिक करोगे तो जिस तरीके से आप गूगल पे, फोन पे, यहाँ पर यूपीआई जितनी भी एप्लीकेशन है उनमें क्यूआर कोड स्कैन करके पेमेंट करते हो, उसी तरीके से आप यहाँ पर देखोगे digital currency जिन लोगों का अकाउंट बना है उनका जो क्यूआर कोड है उनका क्यूआर कोड स्कैन करके आप किसी को भी पेमेंट कर सकते हो। तो चलिए ये क्यूआर कोड हमने अपना ओपन कर लिया है, इसको हम इस एप्लीकेशन के थ्रू स्कैन करेंगे और यहाँ पर आप देखोगे कि क्यूआर कोड को स्कैन करते ही जो भी पेयर है उसका जो नेम है यहाँ पर शो हो रहा है। सेंड डिजिटल रुपीज के ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आप देखोगे कि वो जो नोट हमारे अकाउंट में अभी अवेलेबल है वो यहाँ पर शो हो रहे हैं, जिसमें कि दो रुपए का नोट, पांच रुपए का नोट, दस रुपए, सौ रुपए, दो सौ रुपए, जितने भी नोट हमने इश्यू कराए हैं, कॉइन्स जो भी इश्यू कराए हैं वो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहे हैं। अब जैसे कि आप देखोगे कि हमने एटीन रुपीज फिफ्टी पैसे यहाँ पर हम सेल अमाउंट फिल किए हैं और इसको हम सेंड करेंगे तो सेंड डिजिटल रुपीज़ के ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर अपना जो पिन है वो डाल करके हम ऑथेंटिकेट कर देंगे। तो आप यहाँ पर देखोगे कि हमारा जो पेमेंट है वो सक्सेसफुली हो चुका है। तो आप यहाँ पर देखोगे कि ये जो एटीन रुपीज़ हमने भेजे हैं इनका जो सीरियल नंबर है जो कि हमारे वॉलेट में अभी यहाँ पर शो हो रहा था, वो सीरियल नंबर आप देखोगे कि जिसको भी हमने पेमेंट किया है उसके पास में ये नोट्स जा चुके हैं। तो यहाँ पर इस तरीके से गवर्नमेंट डिजिटल जो करेंसी इशू करने वाली है, फिजिकल नोट की जो प्रिंटिंग है वो गवर्नमेंट काफ़ी हद तक कम कर देगी। तो यहाँ पर इस तरीके से हम देखोगे कि कैसे भेज चुके हैं। अब अगर हमें पैसे किसी से डिमांड करने हैं तो यहाँ पर आप देखोगे कि ये जितने भी कॉइन्स है अगर हम अपने अकाउंट में आते हैं तो आप देखोगे कि सारे के सारे रुपीज़ जो भी कॉइन्स यहाँ पर इन्होंने भेजे हैं वो हमारे अकाउंट में शो हो रहे हैं, उसके आगे नंबर्स यहाँ पर शो हो रहे हैं। अब यहाँ पर इन केस आप सभी को कभी भी पैसे को रिडीम करना हो इस एप्लीकेशन में, अगर आपने लोड किया अमाउंट, उसके बाद में आपके आसपास में कोई भी डिजिटल रुपीज़ को एक्सेप्ट करने वाला व्यक्ति अगर नहीं मिलता, आपको ज़रूरत है, आपको अपने मेन अकाउंट में फिजिकल रुपीज़ में पैसे लाने हैं तो वो भी काम आप कर सकते हो। तो सपोज यहाँ पर सबसे बड़ा नोट मेरे पास में 500 का है और ये अमाउंट हम चाहते हैं विड्रॉल कर ले, तो चलिए 500 का जो नोट है हम ऊपर की तरफ ड्रैग करेंगे। 200 का नोट हम रिडीम करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप देखोगे कि 700 रुपीज़ यहाँ पर मेरे पास हो चुके हैं और ये दोनों नोट हम चाहते हैं कि हमारे मेन अकाउंट में आ जाएं, तो हम रिडीम डिजिटल रुपीज़ के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। सेलेक्ट करने के लिए बोला जाता है तो हम इसी अकाउंट में चाहते हैं आईडीएफसी बैंक के, तो सेलेक्ट करेंगे, कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और रिडीम digital currency के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देखोगे कि 700 रुपीज़ हमारे मेन अकाउंट में पैसे जा चुके हैं। तो यहाँ पर ये जो पैसे हैं अब हम चाहें तो एटीएम से भी विड्रॉल कर सकते हैं क्योंकि हमारे बैंक अकाउंट में जो पैसे हैं। तो यहाँ पर मैं आपको अपनी एप्लीकेशन भी लॉगिन करके दिखा देता हूँ। तो आप यहाँ पर देखोगे कि अकाउंट के सेक्शन में हम आ चुके हैं और यहाँ पर स्टेटमेंट में आप देखोगे यहाँ पर सेवन हंड्रेड रुपीज़ टुडे आप देखोगे कि ये रिसीव हुई है digital currency से ही। तो इस तरीके से आप देखोगे कि रिडीम भी किया जा सकता है जो भी digital currency आपके अकाउंट में होंगी। अब यहाँ पर इसमें एक ऑप्शन आपको और भी दिखता है कलेक्ट का, तो इसका क्या यूज़ है उसके बारे में भी आपको बता देता हूँ। तो जैसे कि हम यहाँ पर एटीन रुपीज़ अभी हमने पेमेंट किया था दूसरे फ़ोन पे, तो एटीन रुपीज़ फिफ्टी पैसे सेम हम अमाउंट चाहते हैं कि उनसे डिमांड करना, मांगना। तो यहाँ पर आप चाहो तो ये क्यूआर कोड जनरेट करके भेज सकते हो, किसी के साथ में आप शेयर करोगे तो वो जो पैसे आपको भेज पाएगा। और यहाँ पर ये जो क्यूआर कोड है स्कैन कर लेंगे तो यहाँ पर आप देखोगे कि ऑटोमेटिक जितना भी अमाउंट हमने फिल किया है एटीन रुपीज़ फिफ्टी पैसे यहाँ पर ये शो हो रहा है। इतना पैसा हम यहाँ पर सेंड करना चाहते हैं तो सेंड डिजिटल रुपीज़ के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, अपना जो भी पिन है फिल करेंगे और यहाँ पर आप देखोगे कि हमारा जो पेमेंट है वो सक्सेसफुली हो चुका है। यहाँ पर आप देखोगे कि इस अकाउंट में एटीन रुपया फिफ्टी पैसे जो हमने वापस भेजे हैं यहाँ पर वो आ चुके हैं। यानी कि कहने का मकसद है यहाँ पर जितनी भी सर्विसेज हैं वो पूरी तरीके से एक्टिवेट हो चुके हैं। किसी के साथ में आप पैसों का लेन देन इस एप्लीकेशन में कर सकते हो। अगर हम व्यू वैलेट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो कितना बैलेंस हमारे पास बचा है, उसके कौन-कौन से नोट हमारे पास बचे हुए हैं वो हम देख सकते हैं।
तो देखा आपने, इस तरीके से आप अपना digital currency का जो अकाउंट है वो आसानी से बना सकते हो। इस वीडियो को आप सभी लोग अपने अन्य फ्रेंड और फैमिली में भी शेयर करिएगा, जिससे कि उन्हें भी पता चले कि digital currency में कैसे लेन देन करना है। आपके जरिए वो पैसों का लेन देन स्टार्ट करें। आप सभी के मन में कोई भी सवाल है, किसी भी तरीके का सुझाव हो तो वो भी आप मुझे कमेंट में लिखिएगा। और हम मिलते हैं अपने नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।